ओपनिंग बैट्सवन पिच्च की और बढ़ते हुए स्पिनर आया है एटाइक में सब तैयार इनिंग्स की पहली गेंद के लिए और नजाकत भरा ये शॉट फास्ट आउट फील्ड चार रन मिलेंगे जब ये मारना शुरू करते हैं तो इनको रोकना बहुत मुश्किल हो जाता है क्याप में खेल दिया है क्या दूसरा रन्चुरा पाएंगे किसी भी फॉर्मेट में सिंगल्स और डबल्स सबसे महतु पूर होते हैं आसानी से केला एक रन के लिए और ये गेंद हमा में अच्छा शॉर्ड बस सिंगली मेलेगा सिंगल लेकर बल्ले बाज अच्छा स्ट्राइक रोटेशन कर रहे है बढ़िया बैक अप इसे कहते हैं गेम अवेरनेस स्पिन गेंद बाजी खेलने के लिए क्रीस का बहुत अच्छा उप्योग करते हैं ये ये गेंद फिर इसे डालनी पड़ेगी वाइड बॉल आकरम कप्तानी स्लिप फील्डर लगाया है बना शौर बैतरीन ताइमिंग छे रन के लिए स्पिन गेंद माज वापस आते हुए पाउर प्ले की समापती कप्तान आप दो से ज्यादा फील्डर थर्टी यार्ट सिर्कल के बाहर रख सकते हैं बढ़िया खेला आसानी से दोरण मिल सकते हैं स्टम्स के बहुत करीब थी ये त्रो बढ़िया फील्डिंग फाइन लेक पे कोई फील्डर ने गेंद बाजी आफस्टम के भार रखनी होगी अब ओवर दु विकेट गेंद बाजी करने का निर्म है बल्ले बाज धीरच से खेलते होए नो बॉल का इशारा बल्ले बाज को मिलेगी आप फ्री हेट चलिए देखते हैं कि अब बल्ले बाज इस फ्री हिट को कैशिंग कर पाएंगे बहुती शानदार प्लेसमेंट और शार रं मिलेंगे यहाँ पर गेंद बाज साइड चेंज करते हुए राउंद विकेट अब गेंद बाजी करेंगे आसानी से केला एक रन के लिए रन रेट बढ़ाने के लिए थोड़े चांसे लेने होंगे अब अच्छा शार बस सिंगल ही मिलेगा अंति मोवर्स के लिए विकेट को हाथ में रखना बहुत ही इंपॉर्टन्ट होगा सिंगल लेकर बले बाद अच्छा स्ट्राइक रोटेशन कर रहे हैं ये रही पारी की आखरी गेन आपके सामने सुन्दर शॉर्ट गैप में सीधा चार रन के लिए इनिंग्स की समापती सलामी बले बादों को जल्दी पैड़ अप करके वापस क्रीज पर उतरना होगा फिल्डिंग टीम पूरी तरह से तयार लग रही है आपर तेज गेन बाद को लाया गया है बले बाद तयार अपनी पहली गेन का सामना करने के लिए बल amor हो अवा मेड़िवा औरे तकक पहली है तक करने के लिए लंबा शॉर्ट खेलने का प्रयास और गेन सीधा फील्डर के हाथों में काफी निरास लग रहे हैं अगली पारी में कोशिश करेंगे कि ऐसी गलती फिर ना दोरा आए चत्तुराई से गेन बाजी कर रहे हैं गेन बाज ला जवाब टाइमिंग बढ़िया तरीके से गैप ढूनडा और चौका बटोरा जब ये फुल फॉर्म में होते हैं गेन बाजों के छक्के छुड़ा देते हैं बहुत ही बढ़िया गेन बाजी का प्रतर्शन गेन बाज द्वारा बड़े शॉट मारने के पहले बल्ले बाज को पिछ पर थोड़ा समय बिताना होगा कमाल गए शॉट चौका मिलेगा दर्शकों ने बढ़िया माहौल बनाया है आज क्वालिटी क्रिकेट जो देखने मिल रही है उने बढ़िया गेन बिल्कुल कनेक नहीं कर पाएं बल्ले बाज देखते हैं स्पिनर को इस पिछ पर कितना परचिस मिलता है इसके साथ पावर प्ले समाप्त हुआ ओ नजाकत भरा ये शॉट फास्ट आउट फील्ड चार रन मिलेंगे गेन बाज को अपनी लाइन एंड लेंग में थोड़ा अनुशासन देखाना होगा बल्ले बाज ने लाइन मिस की और गेन जाके लगी बाडी पे बल्ले बाजों को अब बाउंडरीस की आवश रखता है ये रन रेट बढ़ाने के लिए बॉल पैर पे लगिया अच्छी अपीर लेकिन अमपायर ने दिया नौट आउट और वो अमपायर के डिसिजन से सहमत है कप्तान ने अपने रिसोर्स को बहुत अच्छी तरह से यूज किया है हवा में कई है गेंद आसानी से खेला एक रन के लिए सही जगह पे मौजूद तो थे मगर शायद सतर्क नहीं दमदार शौर्ड और ये च्छक्का विश्वाज बरा शौर्ड था ये अच्छी बल्ले बाजी ये रही पारी की आखरी गेंद आपके सामने अच्छा शौर्ड बस सिंगल ही मिलेगा बहतरीन फील्डिंग और बोलिंग का प्रदर्शन हमें देखने मिला यहां पर फील्डिंग टीम ने अपने टोटल को देखते हुए उंदा बोलिंग की कप्तान को दाद देनी पड़ेगी जिस तरह उन्होंने अपने बोलर्स को रोटेट किया ये जीत तो इनी की थी